Hello dear children, how are you? आज मैं आप लोगों को English grammar chapter one the alphabet के बारे में बताने जा रहा हूँ और ये इसका दूसरा पार्ट है। पहला पार्ट मैंने पहले के वीडियो पार्ट वन में बता चुका हूँ, ये मैं दूसरा वीडियो बना रहा हूँ आप लोगों को सिखाने के लिए। तो आप लोग इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, अच्छा से सीखिएगा और कुछ भी कुछ भी अगर सवाल हो वैसा तो आप अपने ग्रुप पे मैसेज कीजिएगा, मैं उसका जवाब ज़रूर दूँगा। Okay, question number E, arrange the names of the following fruits. ये जो फ्रूट्स है इसका नाम को अरेंज करना है। आपको याद होगा पिछले बार भी हम लोग अरेंज किए थे एनिमल्स और बर्ड्स के नाम को, इसके ठीक पहले वाले पेज पे इन अल्फाबेटिकल ऑर्डर, उसी ऑर्डर पे, किस ऑर्डर पे, पहले ए होता है, फिर बी, फिर सी, फिर डी, फिर इस तरह से। ओके, तो यानी जो जो पहले आएगा जो लेटर, उस उस नाम से स्टार्ट, उस लेटर से स्टार्ट होने होने वाले फल को पहले नंबर पे लिखेंगे। ओके, सो यहाँ पे यू कैन सी फ्रूट्स का नाम दिया हुआ है, ऑरेंज, पीच, ग्रेप्स, मैंगोज। अच्छा, यहाँ पे स्पेलिंग थोड़ा सा मिस्टेक है, G R A P E S, grapes होगा। ओके, ग्रेप्स होगा। सो सब, सबसे पहले हम लोग क्या देखते हैं, ए बी सी डी में जी आता है तो ग्रेप्स लिखा हुआ है। फिर देखा जाए A B C D E F G H I J K L M M mango आता है, तो टू नंबर पे मैंगो। थ्री नंबर पे ये दोनों हो चुका है, ये दोनों को छोड़ दीजिए। अब ये दोनों को देखिए, पी और आर, पता है पी क्यू आर, तो पहले पी आता है तो फिर इसको थ्री नंबर पे लिख देंगे peach, P E A C H, peach. और number four orange last, O R A N G E, orange. इसके अलावे नीचे में ये फिर हम लोग देखेंगे ये टर्निप, ब्रिंजल, ऑनियन, कैबेज, इसका भी नाम हम लोग को पता है। अब हम लोग इसको अरेंज करेंगे तो हम लोग को पता है ए बी सी डी में पहले बी आता है, नंबर वन हो गया तो ब्रिंजल लिखा हुआ है। बी के बाद सी, देखिए सी से एक वेजिटेबल्स है कैबेज, तो ये टू नंबर हो गया, C A double B A G E. फिर P Q R S L M N O P Q R S T, पहले ओ आता है और ओ के बाद फिर दूर पे जाके टी आता है, तो ओ फॉर ऑनियन।
और ये turnip. Okay, now exercise F, ये बहुत ही मज़ेदार है। हाँ, इस पे आप अपनी किताब को निकाल के देखिए। ये एक गार्डन, ये एक पार्क का फोटो है। इसमें बहुत सारे बच्चे हैं जो खेल रहे हैं और एरो करके सभी बच्चों का नाम लिखा हुआ है। कोई असलम है, कोई श्रेया है, कोई एकता, राजा, रवीना, सिद्धार्थ, एकांत, जूही, अमन, रूपांशी। इस तरह से यहाँ पे दस बच्चों का नाम दिए हुए हैं, दस बच्चों का नाम दिया हुआ है। अब आपको करना क्या है, यहाँ पे फिर से पढ़ेंगे। Look at the picture, picture को देखिए, गिवन बिलो जो नीचे दिया हुआ है। Read the name of the children playing in the park, park में जो बच्चे खेल रहे हैं उसका नाम को पढ़िए। And write their names in alphabetical order, और उसके बाद अल्फाबेटिकल ऑर्डर में इन लोगों का नाम लिखना है। यानी पहले उस बच्चे का नाम लिखेंगे जिसका नाम ए से शुरू होता है। ओके, फिर उस तरह से देखेंगे क्या कोई ऐसा बच्चा है जिसका नाम बी से शुरू होता है। जैसे एग्जाम्पल ए से दो, दो बच्चा है, असलम, अमन। अब ये दोनों में जानेंगे कि पहले कौन होता है। हालांकि दोनों, दोनों ए से स्टार्ट है, तो जानेंगे कैसे कि पहले कौन होगा। ठीक, ये दोनों को टिक कर दीजिए। अब हम लोग दूसरा लेटर देखेंगे, एस है और यहाँ पे एम है। अब हम लोग ए बी सी डी में देखेंगे कि पहले कौन आता है, पहले एस आता है या एम आता है। तो जब ए बी सी डी बोल के देखिए, A B C D E F G H I J K L M, पहले एम आया, यानी कि पहले हम लोग अमन का नाम लिखेंगे और फिर बाद में असलम का नाम लिखेंगे। तो मैंने इस तरह से सभी को अरेंज करके, आ, लिख, लिख लिया है। बस आपको दिखाते हैं, आप लोग खुद से कीजिए और उसके बाद मेरे इस वीडियो से अपना आंसर को मैच कर लीजिए। ध्यान रहे।